दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे On giving advice. इसे हम स्टार्ट करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपके पंजाब बोर्ड के इंग्लिश के क्लास ट्वेल्व के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर रहा हूं और अब तक मैंने ऑलरेडी बहुत सारे चैप्टर्स को कंप्लीट कर लिए हैं। तो यदि आपने उन सभी चैप्टर के वीडियोस को अब तक नहीं देखा तो ऊपर एक आई बटन होगा, सिंपली आप उसमें क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। और हाँ, साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि आगे मैं जब भी आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाऊंगा वो आपके पास पहुंच जाएगा। तो चैप्टर के सबसे स्टार्टिंग में दोस्तों हमें बताया गया है एडवाइस के बारे में। यहाँ कहा गया है कि सबसे अच्छी चीज़ जो हमें मिलती है वो है एडवाइस। लेकिन दोस्तों लोग जो है ना वो दो तरीके के होते हैं, कुछ तो हमें एडवाइस देते हैं अच्छे समझकर और कुछ हमें इडियट समझकर एडवाइस देते हैं। जी हाँ, यहाँ पर ऐसे लिखा है लाइक चिल्ड्रन और इडियट्स, मतलब जो हमें एडवाइस देते हैं ना, या तो वो हमें चिल्ड्रन यानी कि बच्चों के तरह ट्रीट करते हैं या तो इडियट के तरह। और आगे हमें कहा गया है कि कोई कोई लोग ऐसे होते हैं जो हमें एडवाइस तो देते हैं लेकिन वो सोचते हैं कि हम उनसे ज़्यादा, जी हाँ, हम उनसे ज़्यादा स्मार्ट नहीं हैं। साफ साफ ये है कि वो सोचते हैं हम बेवकूफ़ हैं। वो हमें अपने आप से कंपेयर करता है और वो सोचता है, यहाँ पर लिखा है he thinks us defective either in our conduct और our understanding, यानी कि वो सोचता है कि हमारे अंडरस्टैंडिंग में ना डिफेक्ट है, यानी कि प्रॉब्लम है। अब आगे हमें बताया जाता है कि बोथ मॉडर्न और एंशिएंट, यानी कि जो पुराने ऑथर थे, राइटर थे या पोएट जो थे, और अभी मॉडर्न में जो ऑथर है, पोएट है, राइटर है, ये दोनों अपने आप को डिस्टिंग्विश्ड करते हैं एक दूसरे से। अब हमें यहाँ पर कहा गया है कि अगर आप किसी को एडवाइस देना चाहते हो ना तो वो आप फेबल के ज़रिए से दो। फेबल क्या होता है दोस्तों? फेबल होता है जैसे अगर आप किसी कहानी को पढ़ते हो, एनिमल्स के कहानी को, मीन्स डॉग और कैट की कहानी को आपने पढ़ा और उससे आपको कुछ सीख मिला, तो that is called fable. तो यहाँ कहा गया है कि अगर आप किसी को एडवाइस दो, उसका बेस्ट मेथड ये है ना कि आप फेबल के ज़रिए से एडवाइस दो। वो कैसे होगा दोस्तों? कोई बैठ कर है आपके सामने, आप उसके सामने एक स्टोरी पढ़ो और उसके मॉरल को लेकर उसे समझाओ। तो अगर आप ऐसे एडवाइस दोगे ना तो दूसरे बंदे को बुरा नहीं लगेगा और वो आपके बात को समझेगा भी। अब हमें बताया गया है कि पहले जो राजा होते थे ना उनको भी एडवाइस दिया जाता था। यहाँ पर रुककर मैं आपको बता दूं कि दोस्तों अगर कोई सेनापति वैसे ही आकर राजा को एडवाइस देगा ना तो राजा भड़क उठेगा और उसे मार देगा। तो पहले के लोग कैसे एडवाइस करते थे किंग को दोस्तों? वो एडवाइस करते थे फेबल्स के ज़रिए, जी हाँ, स्टोरी के ज़रिए। यहाँ पर अब हमें बताया गया है सुल्तान महमूद के बारे में। ये एक बहुत ही क्रूअल रूलर थे और इन्होंने बहुत सारे लोगों को वॉर में मारा था और इनका जो किंगडम है ना, इनके किंगडम के सभी लोग इनसे डरे हुए थे। He had filled his kingdom with destruction. तो अब इन्हें कोई तो एडवाइस करता, कोई तो इन्हें आकर कहता कि ऐसा मत करो, दूसरे लोगों को मारते हो, यानी कि तुम लड़ाई में दूसरे लोगों को मारते हो वो तो ठीक है, लेकिन अगर तुम अपने ही लोगों को मारोगे तो इससे तुम्हारा ही नुकसान है।
तो था तो ये राजा और बहुत ही भड़काऊ राजा था, तो हमेशा इसके दिमाग में गर्मी रहती थी, तो कोई इसे नहीं समझा सकता था। तो दोस्तों फाइनली एक विजियर, विजियर आप कह सकते हो कोई सेनापति वगैरह टाइप का होता है, तो ये जो सेनापति है ना, ये आकर एडवाइस देता है सुल्तान को। और ये एडवाइस कैसे देता है, ये फेबल के ज़रिए एडवाइस देता है, यानी कि स्टोरी सुनाकर। तो जैसे ही सुल्तान महमूद, जो कि बहुत ही डिस्ट्रक्टिव रूलर था, जैसे ही ये सुनता है इस स्टोरी को, इसे ये स्टोरी टच हो जाती है, यानी कि ये स्टोरी इसके दिल को छू जाती है। और फिर उसके बाद से ये बहुत ही अच्छे से बिहेव करता है, ये काम करने लगता है वेलफेयर ऑफ पीपल के लिए, यानी कि वेलफेयर ऑफ his people. इसके किंगडम में जितने लोग रहते हैं उन लोगों की भलाई के लिए या उन लोगों की अच्छाई के लिए ये काम करने लगता है। ये क्यों हुआ दोस्तों? ये एडवाइस की वजह से हुआ और ये एडवाइस दिया गया फेबल के ज़रिए। तो बस यहीं पर ये चैप्टर एंड होता है और कुछ ज़्यादा ही नहीं चैप्टर में, आप सिर्फ एक बार चैप्टर को रीड कर लेना। तो मिलेंगे आपसे बहुत ही जल्द अगले वीडियो के साथ। और हाँ, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उसे भी Subscribe कर दियो।